Hello guys, welcome back to my channel. आज की क्लास से हम करने वाले हैं काल, ठीक है, जिसको पंजाबी में भी हम काल कहते हैं, हिंदी में भी काल कहते हैं और इंग्लिश में हम कहते हैं टेंस। चलिए इसकी परिभाषा कर लेते हैं। जो शब्द क्रिया दे समय दा ज्ञान कराਉਂਦੇ ਹਨ, ठीक है, जिन शब्दों से हमें क्रिया के कोई, क्रिया मीन्स क्रिया, क्रिया मीन्स कोई काम, किसी काम के होने के समय का हमें पता लगता है या हमें ज्ञान कराते हैं ना, जिन शब्दों से हमें पता लगता है कि कोई काम कब हो रहा है, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं काल। काल दे तीन भेद हन, काल तीन प्रकार की होती है। नंबर एक भूतकाल, नंबर दो वर्तमान काल, नंबर तीन भविष्यत काल। ओके, जिसको हम हिंदी हिंदी में भी भूतकाल कहते हैं, वर्तमान काल कहते हैं और भविष्य काल जिसको हम कहते हैं। ओके, यानी कि पास्ट, प्रेजेंट एंड भविष्य काल मीन्स फ्यूचर फ्यूचर टेंस। अब आप बात करते हैं हम इनको डिटेल में। नंबर एक है हमारा भूतकाल, ठीक है, भूतकाल मीन्स हमारा जो पास्ट, जो बीत गया, ठीक है, जो टाइम चला गया है उसको हम कहते हैं भूतकाल। जो शब्द बीते समय दा ज्ञान कराਉਂਦੇ हन, ठीक है, जो शब्द बीते समय, बीते समय मीन्स जो जो समय जो समय बीत गया है, जो टाइम चला गया है, है ना, जो यानी कि पास्ट, तो उसके बारे में जो हमें बताते हैं ना जो शब्द, उसको हम कहते हैं भूतकाल, ठीक है। वैसे तो ये बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, मोस्टली लोग जानते हैं कि भूतकाल क्या होता है, वर्तमान काल होता है, बट फिर भी मैं थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू भी मैं समझा देती हूँ। ਜਿਵੇਂ बच्चे पढ़ रहे हैं, सॉरी इसमें सन है क्योंकि ये भूतकाल है। देखिए पंजाबी में ना सन, सी, ये सारे पास्ट टेंस के लिए यानी कि भूतकाल के लिए हम यूज़ करते हैं। अगर सिंगुलर थिंग है, कोई किसी एक की बात कर रहे हैं हम, जैसे कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बच्चा, बच्चा पढ़ रहा सी, ठीक है, तो जब हम सिंगुलर की बात करते हैं तो हम सी यूज़ करेंगे, और जब हम प्लूरल की बात करते हैं यानी कि बच्चे, बहुत सारे बच्चे हैं, एक से कोई भी ज़्यादा व्यक्ति होता है या कोई भी है, ठीक है, तो उसके लिए हम सन यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ना, मैं पढ़ रहा था, एक के लिए हम यूज़ कर रहे करते हैं था, और बच्चे पढ़ रहे थे, तो बहुत सारे होते हैं तो उसके लिए हम थे यूज़ करते हैं। ऐसे ही बच्चे पढ़ रहे हैं सन, और अगर एक हम एक बच्चे की बात कर रहे हैं तो बच्चा पढ़ रहा सी, ठीक है। ये मैंने पहले भी एक वीडियो में क्लियर किया हुआ है, स्टार्टिंग में जो तो ये सारे कॉन्सेप्ट लेने से पहले तो आप मेरी वीडियो स्टार्टिंग से देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। ठीक है तो ये कन्फ्यूज़न क्लियर हो गई है। सन हम यूज़ करेंगे प्लूरल के साथ और सिंगुलर के साथ हम यूज़ करेंगे सी। आइए नंबर दो पे चलते हैं। नंबर दो है हमारा वर्तमान काल। वर्तमान काल यानी कि हमारा प्रेजेंट टेंस जो अभी चल रहा है, ठीक है? राइट now जो अभी हमारा, जो भी काम हम अभी कर रहे हैं ना तो हम उसके बारे में बात करते हैं। अभी जैसे मैं सपोज़ वीडियो बना रही हूँ तो मैं अभी ये मेरा वर्तमान काल है, ठीक है? जो शब्द चल रहे समय का ज्ञान कराਉਂਦੇ ਹਨ, ठीक है? वो शब्द जो चल रहे समय का, चल रहा मीन्स जो टाइम अभी चल रहा है, उसके बारे में हमें बताते हैं या ज्ञान कराते हैं, ऐसे शब्दों को हम कहते हैं वर्तमान काल। ओके, जिवें बच्चे पढ़ रहे हन। अब हम अभी की प्रेजेंट की बात कर रहे हैं तो हम इसके लिए हन यूज़ करेंगे, ठीक है? इसमें भी सेम यही रहेगा, अगर हम सिंगुलर की बात करें तो है यूज़ करेंगे, अगर हम प्लूरल की बात कर रहे हैं तो हम हन यूज़ करेंगे। बच्चा पढ़ रहा है, ठीक है? एक बच्चा है तो बच्चा पढ़ रहा है और बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, अभी की प्रेजेंट की बात हम कर रहे हैं तो बच्चे पढ़ रहे हन। पास्ट की बात करेंगे तो बच्चे पढ़ रहे सन और प्रेजेंट की बात करेंगे तो बच्चे पढ़ रहे हन, ठीक है? बहुत सारे इसलिए हम हन लगाएंगे और बहुत सारे हैं पास्ट टेंस में तो हम सन लगाएंगे। और इसमें तो जैसे हम हिंदी में है यूज़ करते हैं ना, बच्चा पढ़ रहा है, तो सेम हम पंजाबी में यूज़ करते हैं बच्चा पढ़ रिया है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं भविष्य काल की। देखिए नंबर तीन है हमारा भविष्य काल यानी कि भविष्य काल यानी कि फ्यूचर टेंस। जो शब्द आउण वाले समय दा ज्ञान कराਉਂਦੇ ਹਨ, आउण वाला मीन्स जो टाइम आउण वाला है, आने वाला है, ठीक है, वो टाइम जैसे कि हम कहते हैं ना येस्टरडे, टुडे और टुमारो, तो हम टुमारो की इसमें बात कर रहे हैं, ठीक है। पास्ट जो हमारा भूतकाल था उसमें हम येस्टरडे यानी कि जो हमारा कल जो दिन चला गया हम उसकी बात कर रहे हैं, और प्रेजेंट टेंस में यानी कि वर्तमान काल में हम टुडे की बात कर रहे हैं यानी कि आज की, और टुमारो के लिए हम यानी टुमारो हमारा क्या हो गया भविष्य काल यानी कि भविष्य काल, फ्यूचर टेंस। तो जो शब्द आने वाले समय के बारे में हमें बताते हैं ना उसको हम कहते हैं भविष्य काल, ठीक है, भविष्य काल। जिवें बच्चे पढ़ेंगे, बच्चे पढ़ेंगे, पढ़ेंगे मीन्स पढ़ेंगे यानी कि कल पढ़ेंगे, ठीक है, या परसों पढ़ेंगे, जब भी आने वाले टाइम में पढ़ेंगे, तो उसके लिए हम ये यूज़ क्या यूज़ करेंगे, बच्चे पढ़ेंगे, बच्चा पढ़ेगा, ठीक है। एक सिंगुलर की बात करें तो हम पढ़ेगा बोलेंगे और प्लूरल की बात करते हैं तो हम पढ़ेंगे बोलेंगे, तो बच्चा पढ़ेगा। और मैं की बात करते हैं अगर कि मैं अपने सेल्फ के लिए बात करती हूँ तो मैं पढ़ाऊँगा या मैं पढ़ाऊँगी, ठीक है, ठीक है, सेम है बॉय और गर्ल का, तो पढ़ांगा और गर्ल है तो पढ़ांगी, मैं पढ़ांगी, मैं कल पढ़ांगी या मैं कल वीडियो बनावांगी, ठीक है, बनावांगी मीन्स बनाऊंगी। ओके, कल असी घूमण जावांगे, घूमण जावांगे मीन्स कल हम घूमने जाएंगे। ओके, तो जाएंगे और आएंगे, करेंगे, पढ़ेंगे, खाएंगे, ऐसे सेंटेंसेस जिसमें लास्ट में गे गा ऐसे यूज़ हो रहा है ना अगर, तो that means उसको देखते ही समझ जाइए कि वो भविष्य काल है। ओके, सो होप गाइस ये कॉन्सेप्ट वैसे भी बहुत थोड़ा सा इजी ही था, तो इसमें ज़्यादा किसी को कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी, I hope so. फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप मेरी वीडियो को बार बार देखिए, और फिर भी कोई कन्फ्यूज़न रहते हैं आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, I will definitely reply your, ठीक है, जो भी क्वेश्चन आपका होगा मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूँगी free okay. And keep watching my videos, और प्लीज़ लाइक भी किया करिए मेरी वीडियोस को, ठीक है। Thank you so much, bye bye.